हेलो फ्रेंज तो आज मैं आप सब के लिए लेकर आई हूँ सुपर डेली सियस अंडा और बेशन की रेसिपी जो आप सबको बहुत ही पसंद आएगा तो इस रेसिपी को बनाने के लिए हमने यहाँ पर ले लिया है आधा कपके करीब बेशन अब हम इसमें डाल देंगे हम यहाँ पर तीन अंडा से बना रहे है तो आप यहाँ पर अपने हिसाब से अंडा ले सकते है अब हम एक बावल में तीनों अंडा को फोर लेंगे तो हमने यहाँ पर तीनों अंडा को फोर लिया है एक बावल में अब हम इस तीनों अंडा को बेशन में डाल देंगे तो प्रेंस आज का ये रेशीपी बहुत ही डेली सेस बनने वाली है तो आप सब वीडियो को लास्ट तक जरूर बने रहिएगा अंडा को डाल कर अब इन सभी को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे अब हम इसमें डाल देंगे कटी हुई धनिया का पत्ता और कटी हुई प्यास थोड़ा सा इसमें हम डाल देंगे और इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे फिर से एक बार उसके बाद एक चमच इसमें पाने आड़ कर देंगे इसमें पाने आड़ करने के बाद एक बार फिर से अच्छे से मिक्स कर लेंगे पर हमने अच्छे से मिक्स कर लिया है तो आप इसका कंसिस्टेंसी देख सकते हैं इसी तरीके से गोल लेनी है इससे ज़्यादा मोटा नहीं करनी है इसको अब हम यहाँ पर लेंगे एक पैन पैन को अच्छे से गरम करके इसमें डाल देंगे थोड़ा सा तेल बस एक चमत से भी थोड़ा हमने इसमें तेल डाली हो इसको अच्छे से गरम होने देंगे और चारू साइट पैन में अच्छे से तिल को फैला लेंगे अब हम इस पैन में डाल देंगे वही घोल जो हमने अंडा और बेशन को घोल कर रखी थी सबी घोल को हम पैन में डाल देंगे गोल को हम फेला लेंगे पैन में अच्छे से अब हम यहाँ पर गैस के फ्लेम को लो ही रखेंगे और इसको हम ढख देंगे और ढख कर 2-3 मिनट के लिए इसको हम पकने देंगे 2-3 मिनट पकने के बाद ढखन हटा कर चेक कर लेंगे तो यहाँ पर देखिए अंडा अच्छे से पक गया है अब इसको हम क्या करेंगे साइट चेंज कर देंगे तो देखिए इसी तरीके से हम इसका साइट चेंज कर देंगे ताकि दूसरी साइड भी अच्छे से पक जाए तो यहां पर देखिए हमने पलट दिया है अब हम फिर से इसको ढखतेंगे और ढखने के बाद 2-3 मिनट के लिए फिर से लो फ्लेम में पका लेंगे तो यह अंडा और बेशन बहुत ही अच्छे से अंदर तक पक गया है तो यहाँ पर देखिए इसे पकाने के लिए एक चमज से थोड़ा कम ही तेल डाली थी इसमें हम तो इसे पकाने के लिए ज़्यादा तेल नहीं लगती है बहुत ही कम तेल में पक जाती है यह तो यहाँ पर ध्यान रखेगा बेशन का quantity जादा नहीं लेनी है नहीं तो सबजी उतना अच्छा बनकर तयार नहीं होगा अब हम यहाँ पर एक कराही को गरम करके उसमें डाल देंगे दो चमच के करीब तेल तेल को भी अच्छी से गरम कर लेंगे उसमें डाल देंगे कुछ खरी मसला तो हमने यहाँ पर सुखी मीर्च और जीरा और बड़ी इलाईजी को डाल दिया है यह सभी को हम थोरी दर के लिए भून लेंगे इन सभी को भूनने के बाद अब हम इसमें डालतेंगे कटी हुई प्याज प्याज को हम 2-3 मिनट के लिए मिडियम फ्ले में भून लेंगे प्याज 2-3 मिनट भूनने के बाद अब हम इसमें डाल देंगे अधरक लसुन का पेस्ट इसको भी हम थोरी देल के लिए भून लेंगे ताकि अधरक और लसुन का कचापन खतम हो जाए भुनने के बाद अब हम इसमें डाल देंगे कटी हुई टमाटर तो हमने यहाँ पर दो टमाटर को काट कर ले रही हूँ साथ में इसमें डाल देंगे स्वात की हिसाब से नमक तो हमने बेशन में भी नमक डाली थी तो इसी हिसाब से यहाँ पर हम नमक डालेंगे अब हम इसमें डाल देंगे हल्दी का पाउडर एक बार इन सभी को मिला लेंगे और ढग कर 2-3 मिनट के लिए मीडियम टू लो फिले में पका लेंगे ताकि प्याज और टमाटर अच्छे से गल जाए 2-3 मिनट पकाने के बाद यहाँ पर देखिए प्याज और टमाटर अच्छे से गल गया है अब हम इसमें डाल देंगे सुखी मसाला तो हमने यहाँ पर आधा चमज के करीब लाल मिर्ज का पाउडर आधा चमज के करीब जीरा पाउडर आधा चमज के करीब धनिया पाउडर और आधा चमज के करीब कास्मीरी लाल मिर्ज का पाउडर इन सभी मसला को डाल कर 4-5 मिनट के लिए मीडियम फ्लेम में हम भून लेंगे इसमें हम एड कर देंगे हरी धनिया इसको हम अच्छे से मिला लेंगे और 1-2 मिनट के लिए फीड से इसी तरीकी से चलाते हुए भून लेंगे तो यहाँ पर देखिए मसला हमारा अच्छे सी भून गया है कराही को मसला अच्छे सी छोड़ने लगे है और मसला से बहुत ही अच्छे खुस्प भी आ रही है तो अब हम इसमें क्या करेंगे ग्रेवी के लिए पानी डाल देंगे तो यहाँ पर हम थोड़ा सा पानी डालेंगे इसको अच्छे से मिला लेंगे मसला को पानी में उसके बाद हम बाकी का पानी डालेंगे तो हमने यहाँ पर डेर कप के करीब पानी डाल रही हूँ अब हम ग्रेवी को पकने देंगे तो इधर Amlet भी ठंडी हो गई है अब हम इसको एक प्लेट में ट्रांसफर कर लेंगे अब हम इसको काट लेंगे तो यहाँ पर आप इस Amlet को अपने मन पसंद सेप में लंबा चौड़ा करकी काट सकते हैं तो हम उसे यहाँ पर काजु कतली के शिप में काट रही ह slow तो हम एसी तरीके से हम अमलेः नेयगे तो यहां पर अबलेट को हमने काट लिया है तो यह बहुत ही अच्छा बॉशिओ इसे बहुत ही अच्छा अच्छा बॉशिओ पब चाहे है और इधर ग्रेवी भी अच्छे से पक गया है तो ग्रेवी को एक बार इसी तरीकी से चला लेंगे अब हम सब ही अमलेट के पीसेस को इसमें डाल देंगे और इसको एक बार हलकी हाथों से चला लेंगे अब हम इसको ढख देंगे और दो मिनट के लिए मीडियम फिले में पका लेंगे दो मिनट पकाने के बाद धक्कन हटा कर चेक कर लेंगे तो यहाँ पर देखिए अंडा और बेशन का सबजी बहुत ही अच्छे से पक गए है और यह अमलेट का पीसे जो है वो भी अच्छे से फूल गए है अब हम यहाँ पर आधा चमस के करीब गरम सलाइस में डाल देंगे अब हम इसको भीना ढख के आधा मिनट के लिए पका लेंगे आधा मिनट पकाने के बाद हम गैस की फ्लेम को आफ कर देंगे उसके बाद इसमें डाल देंगे कटी हुई धनिया का पत्ता उसके बाद इसे हम सौर्व कर लेंगे तो यह हमारा बहुत ही टेस्टी और चटपटा अंडा की सबजी बनकर तयार हो गया है तो फिरेंज आप सब भी एक बार जरूर इस रेसिपी को ट्राइ कीजिएगा यह बहुत ही टेस्टी लगती है खाने में आप इसे राइस के साथ खाए रोटी के साथ खाए यह बहुत ही टेस्टी लगती है खाने में तो उमीद करती हूँ आज का ए रेसिपी आप सबको अच्छी लगी होगी, अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक और ज्यादा से ज्यादा से ज्यादा सेर कर दीजिएगा, और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा, तो मिलते हैं, नेक्स्ट रेसिपी के साथ तक लीवाब वाई, तक क्यार